वेदांता स्टॉक का एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में, देखेंगे वेदांता में हम लोग को फ्यूचर में क्या मूव देखने मिल सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे और रेजिस्टेंस कहाँ पे है। आज के दिन स्टॉक ने हम लोग को क्लोजिंग दिखाया है two hundred sixty seven rupees sixty five पैसे के पास। अगर देखा जाए तो स्टॉक ने हम लोग को लगभग नीचे की तरफ दो सौ साठ रुपये तक का गिरावट दिखाया था, लेकिन अच्छा खासा स्टॉक ने रिकवरी करके ऊपर की तरफ क्लोज किया। लेकिन स्टिल ऊपर की तरफ हम लोग को एक रिजेक्शन देखने मिल रहा था जो कि टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल है, क्योंकि प्रीवियसली स्टॉक दो तीन बार ट्राई कर चुका है हम लोग को टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल ऊपर की तरफ ब्रेक करने का, लेकिन स्लो एंड स्टडी स्टॉक नीचे की तरफ आ गया। तो फ्यूचर में ऊपर की तरफ मोमेंटम चाहिए तो एटलीस्ट स्टॉक को फिर से टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल ऊपर की तरफ ब्रेक करना पड़ेगा। तो अगर एक बार स्टॉक में दो सौ पचहत्तर रुपये का ब्रेकआउट आता है तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से स्टॉक का टारगेट हो जाएगा, जो कि पहला टारगेट हुआ थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक का, और दूसरा लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक हम लोग को थ्री फिफ्टी से लेकर लगभग फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का मूव ऊपर की तरफ दिखा सकता है। क्योंकि अगर प्रीवियस स्टॉक का एनालिसिस किया, प्रीवियस स्टॉक में अगर ट्रेंड का एनालिसिस किया जाए तो स्टॉक देखें तो एक हाई राइट टाइप का पैटर्न हम लोग को बनाते हुए ऊपर की तरफ चल रहा। तो नीचे की तरफ स्टॉक में एक सपोर्ट है जो कि टू फिफ्टी रुपीज़ का लेवल है, तो स्टॉप लॉस आपका अराउंड टू फिफ्टी रुपीज़ के पास होना चाहिए, क्योंकि स्टॉक टू फिफ्टी रुपीज़ के नीचे निकलेगा तो स्टॉक नेगेटिव हो जाएगा। नीचे की तरफ हम लोग को फिर से ऑलमोस्ट दो सौ पच्चीस से लेकर दो सौ रुपये तक का भी गिरावट देखने मिल सकता है। तो कोई फ्रेश बाइंग करना चाहता है स्टॉक पे तो इस लेवल पर कर सकता है, या फिर एक दो सौ पचहत्तर रुपये का ब्रेकआउट के ऊपर भी कर सकता है। टारगेट हो जाएगा थ्री हंड्रेड से लेकर लगभग फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का लॉन्ग टर्म के हिसाब से। तो इस वीडियो में इतना है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।